Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप सब लोग के साथ एक और microwave की एक बहुत बढ़िया सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। तो चलिए बिल्कुल देर नहीं करते हैं और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और इस रेसिपी को मैं बना रही हूँ एलजी के चारकोल microwave में, लेकिन आपके पास इसके अलावा आप दूसरा कोई microwave है तो आप सेम रेसिपी को फॉलो करके इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें एक चटनी तैयार करनी पड़ेगी इस रेसिपी के लिए। तो यहाँ पर मैंने फ्रेश धनिया ली है और साथ में मैं थोड़े से गार्लिक और जिंजर और ग्रीन चिली ले रही हूँ। इस रेसिपी में जितना ज़्यादा आप धनिया पत्ती और मिर्च डालेंगे, ये रेसिपी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो इस सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए, ग्राइंड करने के बाद इस तरह से हो जाता है, इस तरह से एक पेस्ट तैयार हो जाता है। तो अब इस पेस्ट को हम रख देते हैं साइड में। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक microwave सेफ बाउल लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ घी। यदि आपको घी इस्तेमाल नहीं करना है तो आप ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है जीरा और यहाँ पे डाल दिया मैंने तेज़पत्ता और थोड़े से खड़े गरम मसाले, जिसमें मैंने लौंग ली थी, इलायची और काली मिर्च। और इन सारी चीज़ों को अब हम रख देते हैं microwave में। उसके बाद जो microwave का जो micro mode है हम वो सेट कर देते हैं। पावर हम हाई रखेंगे और जो टाइम है वो सेट कर देते हैं दो मिनट का। मेरे microwave का जो हाई पावर है वो 900 वॉट है, तो मैंने वही पावर यहाँ पर सेट कर दिया है। दो मिनट में क्या होगा, दो मिनट में जो जीरा वगैरह है ना वो अच्छी तरह से तड़क जाएंगे। आप चाहें तो इस काम के गैस पे भी कर सकते हैं, पर जब microwave हम इन सारी चीज़ों को करते हैं ना तो इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं microwave में ही सब कुछ करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, दो मिनट हो चुके थे और हमारा जीरा वगैरह है वो अच्छी तरह से तड़क चुका है। और अभी हमने जो धनिया पत्ती का जो पेस्ट तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। इसको इसमें ऐड करने के बाद इसे हम फिर से microwave में रख देते हैं और फिर से जो microwave का micro mode है वो सेट कर देते हैं। पावर हम हाई रखेंगे और जो टाइम है वो लगा देते हैं पाँच मिनट का। जब तक हमारी धनिया पत्ती कुक होती है, यहाँ पर हमने एक कप लिया है दही, उसमें डाला है गरम मसाला और थोड़ा सा डाल दिया है नमक। और इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और इसको हम रख देते हैं साइड में। और फिर देखिए, यहाँ पर मैं ले लिया है एक गिलास चावल और इसको मैंने पहले से ही धो के रख दिया था। जब भी आप चावल कुक करें उसे पहले से ही कम से कम आधा से एक घंटे पहले धो के रख देंगे तो जो चावल है वो अच्छी तरह से कुक होता है। और देखिए, इतने देर में जो हमारी धनिया पत्ती है वो भी अच्छी तरह से कुक हो चुकी थी। तो जो हम इस जब भी हमारी चटनी कुक हो जाएगी ना अच्छी तरह से, उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दही। दही को ऐड करने के बाद थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं और इसे अब हमें फिर से रखना है microwave में कुक करने के लिए। तो मैंने इसको रख दिया है microwave में। अब हम फिर से यहाँ पर microwave का जो micro mode है वो सेट कर देते हैं। पावर हाई सेट रखेंगे और पाँच मिनट का टाइम लगा देंगे। पाँच मिनट में जो हमारे सारे मसाले हैं, दही वगैरह सब अच्छी तरह से जो है वो कुक हो जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका था, तो अब मैं जल्दी से निकाल लेती हूँ मसाले को।
ये देखिए कितना टेस्टी मसाला लग रहा है, जितना भी हमने इसमें घी डाला था वो सेपरेट हो चुका है अच्छी तरह से। अब जो हमने राइस धो के रखा था ना, तो उसमें राइस में हमें ये मसाला को जो है वो ऐड कर देना है। तो सारा मसाला हम इस जो राइस है इसमें ऐड कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए, मैं आप चाहें तो आप जो कांच के बाउल में हमने मसाला बनाया उसी में राइस बना सकते हैं, पर मेरे पास अलग से राइस कुक करने के लिए कंटेनर है तो मैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हमने राइस में वन एंड हाफ गिलास पानी डाल दिया है, क्योंकि हमने एक गिलास चावल लिया था उसी के हिसाब से हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। और यहाँ पर मैंने इसका लिड लगा दिया है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर आप छेद देख रहे हैं, इससे ना थोड़ी सी स्टीम निकलती रहती है। तो जब भी हम इसे microwave में कुक करते हैं ना इस तरह से चावल, तो जो चावल है ना वो कभी भी microwave में नहीं गिरता है। अब हम यहाँ पर फिर से हमने microwave का जो micro mode है वो सेट कर देते हैं और 15 मिनट का टाइम सेट कर देते हैं। 15 मिनट में जो हमारा चावल है एकदम परफेक्ट तरीके से तैयार हो जाएगा और जो हमारा राइस है, जो मसाला राइस है, एकदम बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमारा 15 मिनट हो चुके हैं microwave का पूरा। और अब मैं आप लोग को दिखाती हूँ किस तरह से जो मसाला राइस है वो बन के तैयार हुआ है। ये देखिए एक ज़बरदस्त था हमारा जो मसाला राइस है वो बन के तैयार हो चुका है। आप इसके दाने देखिए कितने खिले खिले हुए हैं। इस तरह से जो दाने होते हैं ना वो microwave में जब हम राइस कुक करते हैं ना तभी इस तरह से जो इसके चावल के दाने खिले खिले बनते हैं। अदरवाइज़ यदि हम गैस पे बनाते हैं ना थोड़े चिपक जाते हैं। तो इसलिए मैं हमेशा इस तरह से जब भी मसाला राइस बनाना रहता है तो मैं इसे microwave में ही बनाती हूँ। और चलिए अब इसे हम एक प्लेट में भी निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि जो राइस है वो कितना परफेक्ट तरीके से कुक हुआ है और कितना टेस्टी दिख रहा है। तो बस आज की रेसिपी यहीं तक थी। रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि आप सब लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप सब लोग से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much watching my video. Bye bye.